हेलो फ्रेंस, वेलकम टू मैं चैनल दोस्तो आज गिस वीडियो में हम लोग डिसकस करने वाले हैं जो मारा RBI Assistant Pre का एक्जाम होने वाला है उसके लिए क्लास नमर 15 होने वाली है और इसमें हम लोग डिसकस करने वाले हैं Quadratic Equation के कुछ important type के questions और देखेगा इससे पहले हम लोग 14 क्लासे अल्रेडे डिसकस कर चुके हैं तो अगर आपको वो सभी वीडियो देखनी हो तो चैनल की उपर मैंने एक playlist बना दिये वो playlist को आप एक बार ज़रूर विजिट कर लिजेगा वहाँ पर आपको सभी videos मिल जाएंगी और जितने भी हमारी next videos आने वाली है वो भी आपको वहाँ पर मिल जाएंगी तो लगबख हर एक topic को हमने cover कर लिया important जो topic थे वो हम लोग cover कर चुके हैं और जितने भी और बचे हैं जो कि exam की point of view से important हैं वो भी हम लोग जल्दी discuss कर लेंगे और आप देखेंगा यार लास्ट के आठ दिन आपके पास में बचे exam 14th feb को हमारे start हो चाएगा तो लगबख 8 दिन ही है हमारे पास में तो अब इन 8 दिन को यार बहुत अच्छे से use करो आप जितने भी मैंने आपको वीडियोज दी है एक बार आप उनका revision भी कर लो ताकि अच्छे से आप लोग चीज़े को cover कर पाओ एक और चीज आप मोक टेस्ट भी लगाओ क्योंकि 20 मिनिट का जो आपको time मिलेगा ना वहापे वो 20 मिनिट के time के साथ में friendly होना बहुत ज़रूरी है अगर आप नहीं सीख पाओगे कि 20 मिनिट को कैसे use करना है तो फिर exam में time बहुत कम लगता है speed test use करने है कौन से करना है यह मैं आपको बता देता हूँ देखेगा यह है परिक्षाइप परिक्षाइप के जो मोक टेस्टे में आप यूज कर सकते हो निचे description box में डाउनओड करने का लिंक भी दिया है नहीं तो आप डाइरेक्ट प्ले स्टोर से डाउनओड कर सकते हो यह जो coupon code दिया हुए gram go v40 coupon code को कर आप यूज करते हो तो आपको यहां पर 40% का discount मिल जाएगा best test series available आपके RBS assistant exam के लिए देखिए इसके दो benefit है एक तो आपको mobile phone से ही test series लगाने का जो चीज़े है वो test series आप mobile phone से लगा सकते हो किसी laptop पर computer की जरूद भी आपको नहीं बढ़ती दूसरा exam के level के ही questions आपको यहां मिलेंगे ऐसा नहीं क यह जो concept यहां पर मैंने दिखा हुआ है बहुत छोटा सा concept है और यह concept आपका tricks में use होगा आप बोलते नहीं कि tricks चाहिए tricks चाहिए तो वो tricks अगर आपको चाहिए तो इस concept को थोड़ा सा ध्यान में रखना है किस तरीके से use होगा यह concept यह मैं आपको बताने वाला हूँ उससे अगर solve करने जाओगे तो देखे क्या तरीका होता है first यानि x square के साथ में जो भी variable होता है उसको multiply करना पड़ता है किस से constant से तो इसको multiply करो और फिर इसके ऐसे दो factor find करो जिनको plus या minus करने पर तो 36 आजाए और multiply करने पर 324 आजाए clear है उसके बाद में आपकी equation मनती थी कुछ इस तरीके से आप इस तरीके से लिखते थे इस equation को और एक second में लिख देता हूँ और factor आपके मालने जी 18 और 18 आएंगे यहाँ पर तो आप इस तरीके से लिखते थे 18 x minus 18 x और फिर उसको solve करते थे तो तरीका तो यही होने वाला है अभी भी change नहीं होगा बट इसमें हम लो वो अगर आपको पहले ही पता चल जाए ना तो आप इन question को easily solve कर सकते हो तो वही चीज help करेगी हमारा वो concept आपको वो थोड़ा सा समझना होगा कि अगर question में negative और positive लिखा हुआ है तो हमारा जो final answer आने वाला है जो final factors हमारे आने वाला है इस equation के उनके sign क्या होने वाले है आने के sign positive और positive दिखा रहा है तो उसके जो गुणनखंड होंगे इसको जो factor होंगे वो हमेशन negative और negative शो करेंगी अगर positive और negative है तो negative और positive रहेंगी उसके factors अगर question में negative और negative है तो ये positive और negative रहने वाला है और अगर question में negative और positive है तो ये positive और positive रहने वाला है ये चीज़ आप आपको ध्यान रखनी बढ़ेगी आप क्या करना आपके पास में जैसे रफ शीट आ जाया एक्जाम में आप जा रहे हो आपके पास में रफ फेपर आ गया है उसके पास में किसी भी एक कॉर्णर पे छोटे छोटे आप लोग लिख लेजेगा या अगर आपको ध्यान नहीं आने के बाद में आप नहीं रिलेट कर पाते हो जल्दी से तो लिख लेना चोटा सा जब एक्जाम शुरू हो उससे पहले एक-दो मिनिट पहले तो आप लोगों को ध्यान रहेगा वापे कि हाँ और अगर क्वेशन आएगा तो आप आहां से डारेक्ट देखके इनको 25 पॉजिटिव का 25 आया अब दो फेक्टरस ऐसे चाहिए जिनको प्लस या मैनस करने पर 25 आया तो वह होंगे 5 और 5 सबसे पहले क्या करना है आपको आपके साइन देखने जैसे कि यह नेगेटिव है और यह पॉजिटिव है तो जैसे यह आप नेगेटिव और क्लियर है उसके बाद में देखेगा y square is equal to 25 अब जो आंसर आएगा वो आएगा प्लस का 5 और माइनस का 5 क्योंकि 25 देखे यहां पर एक चीज़ मैं क्लियर कर दूँ कि अगर पहले से root लगावा होता है किसी नंबर के ओपर मालेजिए कि यह root 25 लिखावा होता तब इसका आं नेगेटिव भी होगा दोनों में होने वाला ध्यान रखेगा अगर पहले से root लगावा है तो सिर्फ positive और हम लोग खुझ से root लगा रहे हैं यानि कि right hand side से हटा के यहां पर root लगा रहे है y square से हटा कर तो वो क्या होगा हमेशा positive और negative दोन अब क्या करना है देखे यह तो x वाले factors हो गए यह y वाले factors हो गए अब यह अगर मैं दोनों को compare करना है कि कौन बढ़ा होगा कौन छोटा होगा तो चलि compare करते हैं हम लोग देखे प्लस 5 को प्लस 5 से compare किया तो यहां पर क्या हुआ x is equal to y ठीक है अब इस प्लस 5 को इस प्लस 5 से compare किया तो फिर से x और y क्या ह अब इस प्लस 5 को इस माइनस 5 से compare किया तो x क्या होगया यहां पर greater than होगया x ज Jewish बढ़ा होगया इस positive 5 को इस 9 5 से compare किया तो x जो होगया वह greater than होगया यानि कि हमारे पास मिए equation बनी कि x is greater than and equal to y तो x is greater than and equal to y option number 4 यानि कि option number d में हमारे पास में दिया हुआ that d आपको देखते हैं पता चल जाएगा फिर्स्ट को लास से मल्टिप्लाइगी है कितना 324, 324 के factors करने 36 अची तो वो दूनों 18 और 18 ही होंगे, negative और positive लिखावा है इसका मतलब positive और positive, second negative और positive है इसका मतलब positive और positive, 441 के आप लोग factors करोगे 21 और 21 आजाएगे, simple है, आप compare करके देख लिए यहां से y greater than आ जाएगा, y बड़ा आ जाएगा, यहां से y बड़ा और यहां से भी y बड़ा, तो एक ही equation बनी यहां पर y is greater than x, यानि की option number b क्या हो जाएगा हमारे लिए, correct answer हो जाएगा, simple सी चीज़ है, आप इन question को न 5 से 6 सेकेंड में भी खतम कर सकते हो, इस से जोदा समय नहीं लगेगा अगर आपने pricks अच्छे समझ लिए और थोड़ी सी practice कर ली तो, question number 3 देखेगा, question number 3 पर चल रहे है, positive और positive यहां पर लिखा हुआ है, अब इस question को न, मैं आगे solve भी नहीं करोगा, इस question को मैं सिर्फ और सिर्फ इन sign से ही compare करके बता सकता हूँ, कि कौन बड़ा होने वाला और कौन छोटा होने वाला है, अगर देखेगी यहां पर जो भी value आएगी, वो negative कि आएगी, x में जो भी value आएगी, कि दोनों वो negative कि आएगी और y में दोनों value कि इसकी है positive कि है, तो obvious सी बात है न, अगर y always positive है और x always negative है, तो y क्या होगा, positive है और बड़ा हो जाएगा, सीधी सी बात है आपको compare करने की जरूत ही नहीं थी, sorry, आपको factors find करने की यहां पर जरूत ही नहीं थी, आप direct सिर्फ और सिर्फ sign से compare करके बता सकते हों कि why क्या होने वाला है, बड़ा होने वाला है, यहनि कि option number b क्या हो जाएगा, इस question के लिए correct answer हो जाएगा, बहुत छोटी से tricks है, इन चीजों को अगर आप लोग ध्यान रख लिएते हो, तो question बहुत जिल्दी-जिल्दी solve हो जाता है, और यही वो चीजों होते हैं, जिनसे आपकी speed बढ़ जाती है, और आपकी attempt भी बढ़ जाता है, आपकी accuracy भी बढ़ जाती है, अगर आप इसको solve करने जाओगे, compare करके कुछ ना कुछ लिखोगे, हो सकता है कि वहाँ पर जल्दी के चक्कर में गलते हो जाए, बट science से आप लोग direct देख सकते हो, तो यही चीज़े आपको बहुत help करती है, तो ध्यान रखेगा, tricks को अगर use कर पाओ, तो बहुत आसानी से आप लोग tricks use कर लिजेगा, चलते हैं question number 4 के उपर, तो भी आप बहुत लेट हो, 6 seconds भी बहुत लेट कर दिया है, आपने इस question को solve करने के लिए, क्योंकि मैं तो इस question को solve करूँगा ही नहीं, मैं तो सरफ और सरफ यह देखूँगा, कि last में दोनों में negative है, आपके पास में, यानि कि equation 1 में आपका जो constant होने वाला है, वो क्या हो रहा हो रहा है, minus का, और equation y में भी क्या होने वाला है, minus का, तो अगर दोनों last के minus के हैं, तो इन दोनों में आप लोग जो relation है, वो establish करे नहीं सकते, relation cannot be established, relation cannot be established, या no relation can be established, इस एकी बात है, तो option number E, मैं click कर दूँगा, देखते हैं, अगर दोनों minus में आतो, अगर आपको try करना है, इस question को तो आप try कर लीजेगा, आपको first को last से multiply करना होगा, अब ध्यान रखना है minus और minus आएगा, तो फिर उसके solution factors होंगे, इस तरीके से, तो अगर last में minus और minus है, तो मैं always आँख बंद करके, relation cannot be established, clear है, question number 5 पे चलते हैं, question number 5 देखेगा, अब देखेगा, इसमें negative है और positive है, यहाँ पर भी negative है और positive है, चलिएगा, क्या करना है, first को क्या करना है, last से multiply करना है, कितना आजाएगा, 270, first को last से मैंने multiply किया, कितना आगया, 270 आगया, अब 270 के ऐसे दो factor, जिनको plus minus करने पर 37 आए, तो वो कौन-कौन से होंगे, 27 और 10, simple सी तो चीज है, यह चीज आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है, और second वालों के भी अगर आप निकाल रहे हो, तो second वाले का क्या जाएगा, 3 into 30, कितना हो जाता है, 90, तो 90 के दो factor, 10 और 9, clear है, तो यहाँ पर देखेगा, 27 और 10, अच्छा, यह positive और positive है, यह negative और positive है, तो क्या हो जाएगे, positive positive, यह negative और positive है, तो positive और positive, अब मैंने यह 9 से divide कर दिया, और 3 से divide कर दिया, ऐसा क्यों कर दिया, ऐसा आपको भी करना है, अगर आपका x square के साथ में, कोई एक number लिखा हुआ है, या y square के साथ में, कोई भी एक number लिखा हुआ है, उससे divide करना होता है, यानि कि last में क्या करना है, आपको दोनों factor आपके आए, कितने 27 और 10, तो दोनों को divide करना है, इस वाले number से, जो कि x square के साथ में लिखा हुआ है, same y वाली equation में भी, अगर y square के साथ में लिखा हुआ है, तो उससे भी आपको क्या करना पड़ेगा, तो अगर आप divide करते हो, देखें कि उसके बाद में, मैं compare करके दिखाता हूँ, तो 9 को divide किया है, मैंने कितना times आजाएगा, 3 times, पहले मैं x वाले लिख रहा हूँ, 3 आजाएगा, और 10, यानि कि 1 point something आजाएगा, यह positive, 1 point something चलेगा यह वाला, और अगर y की मैं बात करूँ, तो यह 3 point something आजाएगा, 3 point 3 के असपास, और यह आजाएगा positive का 3, अब मैं compare करता हूँ, देखें, इस 3 को मैं compare कर रहा हूँ, इस 3 point 33 के साथ वे, तो y बढ़ा हो गया, अब विसी बात है, तो x, y is greater than x, next वाली condition पर चेक किया, तो y बराबर हो गया, यानि कि y क्या है, बराबर भी है, तो y is greater than and equal to x, next से compare किया, तो y बढ़ा हो जाएगा, क्योंकि यह तो 1 point something है, और यह 3 point है, और यहाँ से compare करोगे, तो यह 1 point something, और यह 3 है, तो y क्या हो जाएगा, आप लोगों को नीचे comment section में बताना है, positive, negative आप लोग देख लिजएगा, जो भी sign है, 5 option आपके सामने है, नीचे comment जरूर कीजएगा, तो फिलाल के सिर्फ इतना ही, मिलते है next video में, thank you,